हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। Welcome back to super concept classes. तो आज हम लोग क्लास 11 का English Elective का सेट 1 को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले हम लोग ये इंस्ट्रक्शंस को देख लेते हैं फटाफट। तो देखिए, ऑल क्वेश्चंस आर कंपलसरी। हम लोग को टाइम जो है वो डेढ़ घंटे का दिया जाएगा और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 40 होगा। हर क्वेश्चन के लिए एक नंबर मिलेगा और हम लोग को एक क्वेश्चन में चार ऑप्शन दिया जाएगा और एक सही जो ऑप्शन रहेगा उसको सेलेक्ट करना है, ठीक है। और गलत ऑप्शन के लिए जो है मार्क्स नहीं काटे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो देखिए, सबसे पहले जो है हम लोग का यहाँ पे जो है पैसेज दिया हुआ है, ठीक है। और इस पैसेज से हम लोग को क्वेश्चन नंबर 1 से लेके 6 तक का क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। तो देखिए, हम लोग तो यहाँ पे क्वेश्चन आंसर बनाएंगे ही, लेकिन आप लोग को घर में इस पैसेज को, ये पैसेज क्या कोई भी पैसेज हो उसको अच्छे से पढ़ना है, एक बार तो ज़रूर पढ़ना है, ठीक है। इससे क्या होगा कि आप लोग का भी तैयारी रहेगा, प्रैक्टिस रहेगा और आप लोग भी एग्जाम में मतलब आपको पता रहेगा कि पैसेज को कैसे हैंडल करना है, कैसे उसे क्वेश्चन आंसर बनाना है, ठीक है। तो आप लोग पैसेज को घर में ज़रूर पढ़ें। तो चलिए हम लोग तब तक इससे क्वेश्चन आंसर बनाते हैं, ठीक है। तो इस पैसेज से हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, वेयर डू पेंगुइन्स लिव, ठीक है। हमारा ऑप्शन ए है hottest parts of the world, option B है coldest parts of the world, option C है एट द इक्वेटर, या फिर ऑप्शन डी है ऑल ऑफ these. तो देखिए, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा coldest parts of the world. जो पेंगुइन्स है वो कहाँ रहते हैं? तो वो दुनिया की सबसे ठंडी जगह में रहते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, how do penguins move across the ice, ठीक है। तो इसका ऑप्शन ए है बाय वॉडलिंग, ऑप्शन बी है बाय पैडलिंग, ऑप्शन सी है बाय स्विमिंग, या फिर ऑप्शन डी है बाय वॉकिंग। तो देखिए, इसका करेक्ट आंसर जो है वो हो जाएगा बाय वॉडलिंग, ठीक है। ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3 है, penguins use their wings to dash. किसके लिए यूज करते हैं वो अपने विंग्स को? ऑप्शन ए है फ्लाई, ऑप्शन बी है बैलेंस, ऑप्शन सी है वॉक, या फिर ऑप्शन डी है डांस। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा बैलेंस, ठीक है। ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 है, what do penguins eat? A shark, B B fish, C seals, या फिर डी ह्यूमंस। तो पेंगुइन्स क्या, पेंगुइन्स क्या खाते हैं? तो पेंगुइन्स खाते हैं फिश। तो ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है, which animals eat penguins? Penguins को कौन से जानवर खाते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सील, शार्क, यानी कि बोथ ए एंड बी। तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 6 है, penguins are very good at dash. वो किसमें सबसे अच्छे होते हैं? तो वो होते हैं स्विमिंग में सबसे अच्छे, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए, हम लोग का यहाँ पे क्या है, एक पोयम दिया हुआ है, ठीक है। और इसको हम लोग को अच्छे से रीड करना है और क्वेश्चन नंबर 7 से लेके 10 तक का जो है वो इसी से दिया हुआ है क्वेश्चन सारा, ठीक है। तो इसको आप लोग अच्छे से रीड कर लीजिएगा। तब तक चलिए हम लोग क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 7 है, what is the occasion being celebrated in the poem? Poem में कौन सा ओकेशन सेलिब्रेट किया जा रहा है? तो वो है मदर्स डे, ठीक है। तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 है, they sang a dash for their mother, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा सेरेनेड, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर 9 है the surprise brought a smile on mother's face, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, ऑप्शन सी जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 10 है choose a rhyming word for card from the poem, ठीक है, तो ये कार्ड का राइमिंग वर्ड हम लोग को चूज करना, वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा हार्ड, वेरी सिंपल है ना, तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 11 है, आप देखिए यहाँ से आप लोग का ग्रामर सेक्शन स्टार्ट हो गया, ठीक है ना। तो क्वेश्चन नंबर 11 है where do we write the title of the report. Report का जो टाइटल है वो हम लोग कहाँ लिखते हैं, तो वो हम लोग लिखते हैं on the top of the report, ठीक है, ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 12 है the report should be dash, ठीक है, तो इसका क्या आंसर हो जाएगा, option A clear, option B brief, option C concise. तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा option D all of these, ठीक है, ऑल ऑफ these यानी कि ऑप्शन डी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से जो है हम लोग का बुक पार्ट शुरू होता है, ठीक है, तो उससे हमारा क्वेश्चन नंबर 13 है which of the following is written by Anton Chekhov, ठीक है, इनके द्वारा जो है कौन सा ये चारों में से लिखा गया है, ठीक है, तो द लमेंट जो है ये एंटन चेखव के द्वारा लिखा गया है, ठीक है, तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14 है who is Iona Potapov. Iona Potapov कौन है, तो वो है एक कैब ड्राइवर, तो ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 है what is the name of Iona son, उसके सन का नाम क्या था, तो वो था बरीन, ठीक है, तो ऑप्शन डी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16 है what did Barin die of, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हाई फीवर, ठीक है, ऑप्शन ए जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17 है Rajas Maharajas Nawabs and English army general bears dash, ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो, वो हो जाएगा लायन मस्टाचियोज, ठीक है, तो ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18 है sheep moustache is of the, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा कुलीज, ठीक है, ऑप्शन बी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। Question number 19 who is Seth Ramanand. Seth Ramanand कौन है, तो वो एक ग्रॉसर है, ठीक है, तो एक ग्रॉसर, ऑप्शन डी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 20 है Chaudhary Chhoturam is the dash of the village, वो कौन है, तो वो है एक लैंडलॉर्ड, ठीक है, तो ऑप्शन जो सी है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं question number 21 the author of the story the rocking horse winner is, इसके इस स्टोरी के जो ऑथर है वो कौन है, तो वो है डी एच लॉरेंस, ठीक है, तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। Question number 22 how many children did the beautiful woman have in the story the rocking horse winner, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा 3, ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Question number 23 who was Bassett. Bassett कौन था, तो वो था एक यंग गार्डनर, ठीक है, तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, अब देखिए ये जो एक्सट्रैक्ट है ये हमारा बुक से दिया हुआ है, ठीक है, और क्वेश्चन नंबर 24 से लेकर 26 तक जो है वो इससे हम लोग को सॉल्व करना है, तो चलिए इसको आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है, हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
क्वेश्चन नंबर 24 है, from which poem the above extract has been taken, ठीक है, ये जो एक्सट्रैक्ट है ये किस पोएम से लिया गया है, तो ये लिया गया है द पीकॉक से, ठीक है। तो हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 है, which bird is referred in the poem, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पीकॉक, ठीक है, ऑप्शन बी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26 है, where is the bird, bird कहाँ है, तो the bird is in the peepal tree, ठीक है, तो ऑप्शन बी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 27 है, let me not to the marriage of true mind is a, तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा लव पोएम, ठीक है, ऑप्शन सी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 28 है, what is love compare to in the poem let me not to marriage of true minds, तो ये जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्टार, ठीक है, स्टार से कंपेयर किया गया, तो ऑप्शन ए जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29 है, the poem telephone conversation is written by Wole Soyinka, ठीक है, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 30 है, telephone conversation is a conversation between, ठीक है, किसके किसके बीच का कन्वर्सेशन था ये, तो ये था a negro and a white lady, ठीक है, तो ऑप्शन डी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 31 है, the author's watch worked smoothly for 18 months, ठीक है, ऑप्शन ए जो है, एक मिनट, हाँ, ऑप्शन ए जो है 18 मंथ्स, ये हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 32 है, the author Mark Twain visited more than dash watch makers, ठीक है, तो चलिए इसका आंसर जो है आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्या होगा, ठीक है। चलिए तब तक हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 33 है, at first the author gave his watch to a dash to get it repair, ठीक है, तो वो सबसे पहले अपना वॉच किसको रिपेयर करने के लिए दिया था, तो वो था ज्वेलर, ठीक है, तो ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। Question number 34, who is the author of the essay my three passions, ठीक है, तो इसके जो ऑथर है वो कौन है, तो वो है बर्ट्रेंड रसल, ठीक है, तो ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। Question number 35, the first passion of the author is the longing for, longing for ये क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लव, ठीक है, ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 36 है, which tribe society was bilingual, ठीक है, तो इसका जो आंसर है आप लोग कमेंट में बताइए क्या होगा, ठीक है। Question number 37, where is Santhal tribe found, ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए झारखंड, ठीक है, ऑप्शन ए जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 38 है, should world government get involve in addressing climate change is a, तो इसका आंसर हो जाएगा आर्ग्यूमेंटेटिव एसी, ठीक है, ऑप्शन बी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 39 है, dash is a piece of writing that deals with its subject from a personal point with of view, ठीक है, तो इसका जो ऑप्शन है वो हो जाएगा ए लेटर, ठीक है, ऑप्शन डी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हमारा लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40 है, which of the following is not the component of an essay writing, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा बॉडी, ठीक है, ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
तो इसी के साथ जो है हमारा क्लास 11 का English Elective का सेट 1 जो है वो कंप्लीट हो चुका है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।